अब खबरे विस्तार से खबर आ रहे हरिद्वार से है, जहां मुख्यमंती पुस्कर सिंग धामी हरिद्वार के हरिहर आस्रम में पहुचे हैं। आपको बता दें कि कारिकरब में लोग सभाधेच, ओम बिल्डा भीम सिकरत करते हुए नजराएं हैं। हरिहर आश्रम में आचार महामंडलेस्वर स्वामी अउधेसा नंदगीरी महराज के जीवन पर आधारित पुस्तक तप और तपस्या का बिमोचन कारिक्रम में करने वाले हैं वहें खबर हरिद्वार से है जहां अग्रिपत योजना के विरोध में कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अधिच करण माहरा के निर्देश पर पूरे प्रदेश में शत्याग्रह किया गया वहें सत्याग्रह में शामिल विधायक रवी वहादूर का कहना है कि आज सभी कांग्रेस की सत्याग्रह पर बैठे हैं यह सत्याग्रह देश के विवाओ को अग्रिपत योजना के माध्यम से जो ठगा जा रहा है उसके खिलाप हो रहा है और जो लगतार कई सालों से फोज में जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं यह योजना उनके सपनों को चक्ना चूर करने वाली है जो देश की सेवा करना चा देखे आज सत्य ग्रह पूरे देश में कॉंग्रेसियों ने किया है समास से भी जितने भी थे जितने भी शुक्चिन तक इस देश के हैं आज सब सत्य ग्रह पे हैं और उसका कारण है इस देश के परदान मंतरी और ग्रह मंतरी की तुछ मानसिक साथ जो युवाओ के साथ इस देश के खिलवाड किया जा रहा है जो यहां की सुरक्षा के साथ इस देश की खिलवाड किया जा रहा है उसको लेके आज कॉंग्रेसी सत्य ग्रैपे हैं कि चार साल चार साल में कोई क्या ट्रेणिंग लेगा क्या देश की सेवा करेगा और उसको रिटैर्मेंट करा जा रहा है तो ये कहीं ना कहीं बहुत खिलवाड है इस देश के युगाउ के साथ कहा तो इन्होंने करोडों नोकरी देने का वादा किया था और अब 7,7 साल में 14 करोडों वहीं खबर हरी द्वार से भी आ रहे हैं कि जहां केंदर सरकार द्वारा सडकों का निर्माड करवाने के लिए महत्पूर्ड योजना चलाई गई है जिसके माध्यम से उत्राखंड के पहाडी चित्रों में सडकों का जाल बिछाया जा रहा है और यह काफी हद तक उत्राखं के लिए महत्पूर्ड भी है अब धार्मिक मंदिरों पर सद्रहलों को किसी प्रकार की जाने में दिक्कत नहीं हो इसको लेकर रोपवे का भी निर्माड करने की योजना बनाई जा रही है है कि ऋ महत्लों पहले भारत माला लेकर आए भारत माला परियोजना ने उत्राखंड राज्य कोर्वादिक लाब मिला अब परवत माला के माध्यम से जो इस बार भारत सरकार ने परवत माला योजना जो प्रारम्ब की है उस योजना का सरवाधिक लाग उत्राखंड को होने वाला है ऐसे बहुत सारे इस्तान जो देविस्तान है हमारे धार्मिक इस्तान है बहुत सारे जो परेटन के इस्तान है उन सबी इस्थानों पर हम रुब्ब्य को प्रस्तावित कर रहे हैं और भार सरकार के शयोग से उन सबी स्तावित कर आगे आने वाले समय में हुल क्या जिसके लोग अपनी धार्मिके इच्छा अपनी परेटन की यात्रा अच्छी प्रकार से वहीं अगली ख़बर रुड़की से है जहां मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने कहा कि देश के प्रधान मंत्री मोधी के नित्युत में लगातार देश मजबूत हो रहा है कि सभी लोगों ने यहां पर आकर इतनी गर्मी में असिरवात दिया है और इनकी अपेक्ष्याओं के अनुरूप जाए रुड़की चेत्रों हमारा हरिद्वार चेत्रों हमारा उप्राखंडों इसको आगे बढ़ाने के लिए हम और ज्यादा अपना संकल्ब लेते हैं सभी क लुआ कि यहां की पहरवी करते हैं अब कुछ करेंगे पर्दी बतरा जी इस चेत्र से लगातार चीजों को मुद्ण को उठाते हैं यहां की समस्याओं के हल के लिए लगातार प्यास करते हम मोदी जी के नित वत्यूत्य में हम सभी लोग कदम से कदम मिलाकरिदें वही कबर रुड़की से है दिल्ली सब्तर गंज अस्पताल से मरीज को रिसी केस एम से ला रही एक एम्बूलेंस का मेंगलोर के पास हाईवे पर एक्सिडेंट हो गया जिसके बाद हाथ से सूचना मिलते ही मंगलोर पुलिस मोके पर पहुची और घायलों का रिस्क्यू किया वही इस हाथ से में एम्बूलेंस में ब्रेन हैम्रेज से जूज रहे मरीज हल्दानी निवाशी की मौत हो गई है साथ ही दुरगट्टा में एम्बूलेंस चालक और मृतक की पत्नी को चोट आई है जानकारी के मुदाविक हल्दानी निवाशी गोपाल को ब्रेन हैम्रेज कि होनी के बाद पहले जुसी ला तीवारी अश्पताल में भरती कराया गया ता जहां से चिकसों ने उन्हें निज़ी अस्पताल में रेफर कर दिया से दौरार उनके इलाज में लाखों का खर्चा आया जिसकी वज़ेसे उनके परिवार की इस्थित कापी खराब हो गई वहीं गोपाल को आयू सुमान कार्ड का भी कोई लाभ नहीं मिला यहीं हालत गंभी रूप होने पर उन्हें दिल्ली के सब्तर गज़ अस्पिताल में भरती कराए गया वहीं खबर रूपकी से जहां छे साल की बच्ची के मार के साथ दुसकर्म हुआ है मिली जानकारी के अनुसार देर रातरी एक महिला अपनी छे साल की बच्ची के साथ रूपकी से इरिक्सा में बैठकर कलियर जा रही थी महिला ने बताया कि इरिक्सा चालक ब्यक्ति जो रूपकी का रहने वाला है जिसकी रिक्सा में बैठकर कलियर आ रहे थे रास्ते में इरिक्सा चालक ने मेरी बेटी के साथ गलत काम किया महिला की तहरीर के अधार पर कोत्वाली रुड़की में इरिष्टर चालक के खिलाब मुकदमा पंजी गृत किया गया पीड़द बच्ची का इलाज सिविल हर्स्पिटर रुड़की में किया जा रहा है अधार रुड़की में एक मुकदमा पंजी गृत किया गया है जिसमें एक नावालिक बच्ची के साथ रेप का इंसिडेंट सामने आया है उसमें जो बादिया है उसके द्वारा एक पहचान भी की गई है एक वेत्की के नाम के साथ उसको हम लोग सर्च कर गया है जल्दी इसमें जो भी वेधानिक कारवाई है वो सक्षक कर जाई है उसके बड़ा बताया गया है कि दोनों के साथ रेपका इंसिडेंट हुआ है पुलिस के द्वारा हमें बताया गया है रात जे रात री पांच साल की बच्ची आई थी इसके साथ में कुछ वेवार हुआ है और रात में बच्ची काफी ब्लीड भी कर रही थी तो रात में माईनर सजरी कर दी गई थी और अभी हम नहों और एक गंटे पहले उसकी पूर रिपेर कर दिया है लगता तो है बाकी 24 गंटे तो भी देखी रहे हैं उसको हमारे भरती है वह और डॉक्टर्स की सखन निगरानी में हैं और डॉक्टर्स को सकत इधायते दे दी गई है कि पूरा उसका इसकी टीटमेंट में किसी प्रकार की कोई कोटा ही ना बरती जाए और हम लोगों अपनी तरह से पूरी प्रियास कर रहे हैं कि बच्ची स्वस्तों का घर जाए बच्ची की उमर उसके मावाब के दौरदे बताई गई हो प्वान साल ग्यास को बताई गई है मैं अभी कुछ नहीं बता सकता हूं जो भी इसका प्रोस्टीजर होता है वह हमार वहीं हरिद्वार मंडल भाच्पा मंडल कारिसिमित की बैठक का सुभारंब हुआ है इस मौके पर कारिसिमित की बैठक को संबोधित करते हुए आदेश चवहान ने कहा कि अभी 2024 आम चुनाओं की तैयारियों में जुट जाना है 2022 की प्रजण जीत ने 2024 में जीत की पठकता लिख दिये वहीं विद्धायक ने कारिसिमित की बैठक में सभी पदाधकारियों का सम्मान करता हूँ बिजेपी के चुनाओं में इतिहास रचा है ये सफलता सबकी सफलता की कहानी बया कर रही है एक आरकरताओं की मिहनस से ही सं परती से अटल जी ने देश दुनिया में उत्राखंड का मान बढ़ाया और आज उसी तरह कासी से पियम और उत्राखंड से पुसकर सिंधामी जैसे नेता दुनिया भर में बिजेपी का जंडा बुलंद कर रहे हैं संगधन की वज़े से ही आज बिजेपी लगातर सफल हो रही है पियम मौदी के कारिकाल को आठ साल पूरे हो गए हैं उनकी बातों और उनके वीजन को जन जन तक पहुचाना हमारा उद्देश है समय के बाद आज फिजीकली भारती जनता पार्टी मंडल स्वालिंग नेगर की मंडल कारिसमिती की बैटक आज यहां जीत की जा रही है क्योंकि पिछले दो वर्सों में करोना के चलते वे फिजीकली इस तरह की बैटके और गनाइज नहीं कर पा रहे थे तो मैं आज इस बैठक की विवस्ताओं के लिए संदर आयजन के लिए सबसे पहले सबने मंडल की पूरी टीम को बहुत बहुत बधाय देता हूं और जहां तक बात है कि संदेश क्या हमने अपने राजनिदिक प्रस्ताओं में वह सब बातों का उनलेक किया है कि जो इस देश को इससी प्रधान मंत्री वही किसान सम्मान निधी का लाव लेने वाले में मुर्दे भी सामिल है अभी तक आपने सुना होगा कि इंकम टैक्स वाले ही प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना का फाइदा उठा रहे हैं लेकिन यहां पर 33,936 ऐसे किसान है जो दस्तावेजों में मृत होने के बाद भी किसान सम्मानित का लाव ले रहे हैं किसी निधे साले लखनों से भेजी गी रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ है रिपोर्ट आने के बाद किसी विभाग में हणकम मच गयाै किसान सुमान निधी योजना के तहट हर वर्थ किसानों के खाते में 6000 भेजे जा रहे थे जून माह में किसी निदेशक कार्याले को उन किसानों की सूची भेजी गई है जिनकी मौत हो चुकी है किया है पूरा मामला और क्या कर वही है अब नोग इन 3300 किसान का सथ्यापन करा रहे हैं कि इसका सथ्यापन कि पीयम किसान के लवारती थे उनको यह देखा जा रहा है कि बाद कि विए निए कि पातका के बाद भी प्यवारदी Kisam तो उनके वाइन के और उनके परिवार देवी के पास आवास पे पहुचे हैं और ज्वाइनिंग को लेकर अपनी मां उठा रहे हैं जिसके बाद मंत्री गुलाब देवी ने सिचको को वर्ता के लिए बुलाया है वही राइबरेली से खबरे भी आ रहे हैं कि बद्दोख और थाना छित के अंतरगत मुंसी गंज पोलिस चोकी में तैना सिपाही पर चाट का ठेला लगाया ब्यापारी को लात घुसों से मारने का आरोप लगाया दरसल मुंसी गंज बा पीडित ने इसकी सिखाय छेता अधिकारी से की तब जाकर उसे छोड़ा गया और अब ब्यापारियों ने पीडित ब्यापारी को लेकर पुलिस अधिचक से न्याय की गुहाल लगाई है वहें पुलिस अधिचक ने चवकी पर तैनात सिपाही योग पर कारवाई का आस्व पर अधिकर ब्यापारियों को सांध किया है उसके वाद जब जिला अधिया तिलोजन सिंग शाब लाएं मार चले गए हैं माते हुए मुझी रन चोड़ा है तो हम पार तीन सिपाही थे हैं यहां कहां पड़ाई वहीं सितापूर में जोला चाब डाक्टर ग्रामिड यूँ की जान से खेलना कब बंद करेंगे जहां जोला चाब डाक्टर में से दवा करानी एक लड़के को भारी पड़ गई वहीं इंजिक्शन लगाने के कारण हाथ खराब हो गया आपको बताते चले कि पूरा मामला सीतापूर जन्पत के सामदाइक स्वासकेंडर करसुमांडा का है जहां पर बरेठी में जोला चाब डाक्टर मूल चन दौरा एक किशोर का इलाज किया गया इलाज करानी के बाद उसका हाथ अपंग हो गया है वहीं इसकी सूचन थाना कमलापूर में दी गई मगर कोई भी कारवाई पुलिस के द्वारा नहीं की गई वहीं आज पीडित बेक्त ने बताया कि जोला चाब डाक्टर के इंजेक्शन लगाने के बाद बच्चे के हाथ में भीषड दर्द हुआ उसको मुल्चन डाक्टर के बताने के अनुसार लखनों हास्पिटल ब्राइड में आपरेशन कराया गया जिसमें लगभग तीन लाख रुपए खर्चे हुए और हाथ भी खराब हो गया वहीं पीडित ने जब ठाने पर कारवाई ना होने के अफिस में दप्तरों के चक्कल लगा रहे हैं मगर इंसाफ कहीं भी नहीं मिल पा रहे हैं कि वहीं देश के राश्टपती रामनात कोवित कृष्ण नगरी ब्रिंदावन पहुचे हैं जहां राश्टपती का स्वागत सीय प्यम योगी और राज्जिपाल आनंदी बेन पटेल ने किया राश्टपती ब्रिंदावन के बाके विहारी मंदिर में पूजा अर्चना की कि इसके बाद हो क्रिश्ट कुटी राश्च्रम में नीजासी माताओं के साथ मिले इस दोरान आम सरदालूं के लिए मंदिर में प्रवेश बंद रहा जनपत में हर जगह पर पुलिस बलके साथ पीसी के जवान तैनात किये गए वहीं उत्तर प्रदेश सरकार में सह कारिता राजमंत्री ने यूपी को आपरेटिव बैंक लिम्टिट की तेरह नई साखाओं का सुभारम किया जिसमें यूपी के महराज गंज गोरकपुर हापुर जिले में नई साखाएं सामिल हैं आपको बता दे कि यूपी को आपरेटिव बैंक लिम्टिट की मुखे साखा में कारकरम का आयोजन किया गया इस मौके पर को आपरेटिव बैंक के तमाम कर्मचारी और रिधिकारी मौजूद रहे बैंकिंग के द्वारा बदद कर सके हैं ऐसा हमारा उत्धेश है अलाकि उत्तर प्रदेश में हमारी जिला साहकारी बैंक है उत्तर प्रदेश ग्राम विकास बैंक बहुत अच्छे डख से काम कर रही है ग्रामिनों के लिए किसानों के लिए लेकिन उत्तरपदेश कॉपरेटिव बैंक पूरी तरीके से रिजर्ब बैंक आप इंडिया के रेगुलेशन के आधार पर काम करता है और जो सुविधाएं नेसलाइस बैंकों में हैं वो सभी सुविधाएं देसलाइस बैंक से प्रतिस्परदा करते हुए उनसे बहतर उनसे बहतर तरीके की सेवाएं उत्तरपदेश के नाघृकों को देने का प्रयास करेंगे और इन 40 साकाओं के साथ हमारा प्रयास होगा इसी साल हम इन साकाओं को बढ़ा कर पचास की संध्या में करें और इसी जो हमारी सरकार चल रही है पांस साल के भीतर ही हमारा लक्ष है कि कम से कम सौ ब्रांज जहीं कबरें जननपात में पूलिस ने साइवर अपराधियों के एक बड़े ओनलाइन ठगी के अड़े को तबाह कर दिया है इस अड़े को पांच मास्टर मैंड साइब ठक चला रहे थे ओनलाइन ठगगी के इस अड़े को काट पूलिस और क्राइमश सेँ्ट ले भंडा फो किये दरसल सार्ट लिस्ट बताकर अपनी बातों में उल्जाकर इंटर्विव के लिए अन्य नंबरों से फोन कर पूरी चैन पक्रिया बताते थे इससे किसी को सकना हो और धोखा धड़िकल लेप्टॉप और मोबाइल में पहले से ही यह अलग-अलग नाम की कंपणियों के न मेल आइडी से मेल भेज कर लोगों को फसाते थे कि साइबर सेल शाजहाभूर और थाना कार्ट की सेंट कारवाई में एक साइबर अपरादियों के गिरों पकड़ा गया जो एक फर्जी कॉल सेंटर चला रहे थे थे थाना कार्ट शेत्रांतरगर बरेंडा मोर के पास यह लोगों को नौकरी का जहासा देकर फर्जी उनको आफर लेटर्स और लेटर अफ इंटेंट्स वगड़ा बेजे जा रहे हैं कि अब इसके बाद जब वो पैसे भेज देता है इस बार वो डिस्कनेक्ट हो जाते हैं तो इसको डेवलप किया गया साइबर सेल के तो चार लैट्टॉप मिले हैं दस मभाइक पोच मिले हैं वो चार जो फिंगर्प्रिंट स्कैनर होते हैं वह मिली हैं हाड़ डिस्क है और एक स्कैनर है और इसके अलवा अलग-अलग नामपतों के 14 आधार कार्ड हैं जो इस जिससे सिंसे अश्म एक्टिवेट किये जाते वही नसा निसे दिवस के मौके पर यमना एसोसियन द्वारा संचाली दिशा नसा उप्चार पुनरवास केंद्र लखनवू नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा जागरू का भियान के तहत एक सेमिनार का आयोजन किया गया राजदानी लखनवू में यूपी प्र साथ समाजिक कारकरता और सरकारी कर्मचारी आधि लोग नसा मुक्त भियान को सफल बनाने के लिए कारेकरम में सामिल रहे है कि एक जन्न आंदोलन के लिए कार्च कर रहा हूं सबसे पहले जब मैं सुड़ेंट का 1988 में ग्राइशन का कुछ समय हम लोगों ने कुछ यूद् करने दिया यहां पहला कॉंसलिंग सेंटर ड्रेंग अभिउस प्रिवेंसन के लिए हम लोग ने यह उन्यां नियुक्त जूप किया और हम लोग निरंतर 1991 में हम लोग अने पहला दिये अदिक्षण डिखर वेल्पेर होते रहाता उसकी मदद से हम लोगों ने शूप किया और दो हजार दस से लखनों में हमारा दिसाद नसाद सब्सक्राइब हम लोग ने स्टार्ट किया और लखनों में पूरे यूपी में हम लोग काज़कर्ण हैं और अभी तक 20,000 लोगों को हम लोगों ने बदल करके एक नई जिन्गी के लिए प्रिडिस किया है प đấy कि तक है मेues और मेंध गर जायएंव्चय के व्यक्ति सब्सक्राइब में लिए अब वहीं ख़़वर कानपूर से है जहां भारी फोर्स के साथDo यसटीयम सदर के नित्यूत में जायका रेस्टोरेंट को सील किया गया है सुत्रों की माने तो खाद रसत विभाग और यस्डीम सदर की सयुक्त टीम ने इसके उपर कारवाई किये आपको बता दे कि जायका रेस्टोरेंट में रोड से 500 मीटर की दूरी पर इस्थित है कि वहीं उधम सिंग नगर के रूद्रपुर इस्थित भाजपा जिरा कलेयरे पर आयोजित लोगतंत सेनानियों के सम्मान समानों पर सुबे के मुख्यमत्री पुस्कर सिंग धामी रूद्रपुर पहुचे जहां उन्होंने कारकरम में 28 लोगतंत सेनानियों को साल लडाकर औ इससे पूर भाजपा करकताओं ने धामी के रूद्रपुर इसी जिला कारेले पर पहुचने पर जोड़दार स्वागत भी किया आपको बता दे कि भाजपा दौरा आपात काल के दौरान लोगतंत की रच्छा करने संघर्ष करने और जयलों की यातनाय सहने वाले लोगतंत सेनानियों के सम्मान में समान समारो का आयोजन किया गया प्रदेश के सभी विश्यों का मामला हो चाहे हमारा एयरपूर्ट से जड़ोएवे मामले हो विजली परियोजनाओं की बात हो मंदिर माला मिस्ट की बात हो इन एक ने शरूप म defuser दरने की बात ही सभी पर मामला न मंतरी जी से रस्या मंतरी से सभी विश्यों पर हमारे एक घटया़ जी का मांक सकते चित्ता करते हैं कोन से काम कितने आगे बढ़े हैं पिस ने आगी पड़े हैं लगातार उनकी सुभिश्य करते हैं मैं तो हुँगा कि आठो कि आख वहीं खबर मंगलोर से हैं जहार यूग ने जहरीला प्रदार्द का सेवन किया दरसल मंगलोर बिधान सभा के गाउं बूढ़पुर के कार्तिक नाम का योग ने जहरीले प्रदार्थ का शेवन किया गया जिसकी उम्मुर ने 16 साल वर्स बताई जा रही है कि वहीं डॉक्टर ने बताया कि आज योग जो बूढ़पुर का निवासी है उसे रुड़की सिविल हस्पिटल लाया गया इससे पहले योग के परिजन उसे नारसन ले गए थे जहां से उसे रुड़की रेफर किया गया योग को वहाँ पर ट्रीट्मेंट दिया जा रहा है उसकी हालत में अब सुधार है पार्टिक नाम का एक लड़का हमारे पास लाया गया जिसके उम्र 16 वर्ष है इसके घरवालों दुआरा बताया गया कि इसने कुछ जहरीला पदार्थ खा लिया था पहले इसको चेह सी नासन लेकर गये थे वहाँ से इसको रेफर कर दिया गया अभी इसको हमारे पास लाय पास लोड़ी यहारा ला Very good treatment चल रहा है कि कंदीशन अभी ठीक है कि बूट्पूर जट अब आ 2 पोध कुड़्यवायि diz अटार यह वहीं का कबर्ट आनि से है कि हल्दानी के गोला परीष्टीरं अंतर Илиश्टी स्ट्टीयम में सुंमिंग्र हो गया है जिसमें खैल आए भ बच्चे अगर अंतर राष्टी स्टेडियम कोला पाउर में तैराकी सीखना चाहते हैं तो वह जिला खेल का रहले से से रेजिस्टेशन फार्म भर कर तैराकी सीखने के लिए आवेदन कर सकते वहीं सहाय खेल निदेशक के मुताबिक सुमिंग पूल में तैराकी के ट्राइल के बाद ही एंट्री मिलेगी वहीं स्विमिंग खुलने से हल्दानी में तैराको में भी खुशी का महौल है अब जिला खेल कारेल हलदवानी द्वरा जो सुमिंग पूल का संचालन किया जा रहा है और इसको हमने चौबश तारिक से हमने जन्ता के लिए जो है इसको ओपन किया खिलाडियों के लिए जो भी खिलाड़ी इसमा अना चाहते हैं वो अपना एक रेजिश्टेशन कराके जिला खेलकारेले हल्दवानी में उनको और इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो जिनको सुमिंग आती है उनी लोगों को दे रहे हैं क्योंकि यह सुमिंग पुल जो कि अंतराश्ट्री मानुकों के अनुरूप बना हुआ है इसमें ऑलम्पिक साइज सुमिंग जो पचास और चोड़ा है और इसमें सारी आधुनिक सुमिंग उपलब्द हैं हमारे पास यहां पर कोचेज हैं और साथ मैं लाइफ सीवर और स्विंग के जो भी जितने वी उपकरान है हमारे पार उपलब्द हैं और जैसे कि आपने सुमिंग यहां पर देखा हुआ है कि बहुत ही है और हमने यह जिहान रखा है कि इसमें गाजीपूर खानपूर थाना पूलिस देर रात देर साम बड़ी सफलता मिली है और गाजीपूर उसने छेत्र में साधी भाधी गाउं के पास संदिक दो और वाहां चेकिंग के दौरान जो 22 अबार तसक्रों के ग्रिप्तार कर लिया गया है जबकी एक फरार हो गया है सोम वारको पुलिस कार्याले में आयोजीत प्रेशवारता में पुलिस अधिच्चक राम बड़न सिंग्रे अभ्युक्तों को मीडिया के समझ पेस किया उन्होंने बताय कि फंदे में आया अभ् अभी तक तो इनकी पुरादी किमिले से नहीं मिली है उसकी भी हम जानकारी करवा हैं पूरे जिले से अब गांजय की कीमत क्या यह तो अलग-अलग है और इसकी तवाफ सक्ता के अंसार होती है इस बुल्टन में इतना ही बने रहाने ख़बरों के लिए आरेनुज के साथ नमस्कार